ईरान की राजधानी तेहरान में हमास सरगना ismailhaniyeh की हत्या कर दी गई है। वह तेहरान के एक अपार्टमेंट में ठहरा था। ईरानी सेना ने बताया है कि हानिया के साथ उसका एक सुरक्षा गार्ड भी मारा गया है। इस हत्या की जिम्मेदारी किसी ने नहीं ली है, हालांकि शक है कि इसके पीछे इजरायल का हाथ हो सकता है। इजरायल ने सात अक्टूबर वाले हमले को लेकर हानिया समेत हमास के शीर्ष नेतृत्व को खत्म करने की धमकी दी थी। हमास ने एक बयान जारी कर धमकी दी है कि वह इस मौत का बदला लेगा। ismailhaniyeh ईरान के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेशकियन के शपथ ग्रहण में शामिल होने के लिए तेहरान पहुंचा था। इस दौरान उसने ईरान के नए राष्ट्रपति के अलावा ईरान के सर्वोच्च नेता अयातुल्लाह अली खमनेई से भी मुलाकात की थी। उसकी मुलाकात की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट की गई हैं। ismailhaniyeh को ईरान ने राजकीय अतिथि का दर्जा दिया हुआ है। ईरानी राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण में कई देशों के नेता तेहरान पहुंचे हैं। सूत्रों के अनुसार ismailhaniyeh के ईरानी राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह में पहुंचने की जानकारी इजरायल को पहले से थी। इजरायली खुफिया एजेंसियों ने ismailhaniyeh पर नज़र बनाए रखी और उसके रहने के ठिकाने के सटीक कोऑर्डिनेट इजरायली सेना को भेजे। इसके बाद सटीक हमला करने में सक्षम गाइडेड मिसाइल के जरिए हानिया के ठिकाने को निशाना बनाया गया। ऐसे में तेहरान में इजरायली हवाई हमले में हमास चीफ ismailhaniyeh और उसके एक बॉडीगार्ड की मौत हो गई। आईआरजीसी से संबद्ध फॉक्स न्यूज ने बताया कि ismailhaniyeh की मौत उत्तरी तेहरान में उनके आवास पर सुबह दो बजे बजे स्थानीय समयानुसार एक एरियल प्रोजेक्टाइल लगने से हुई, हालांकि उस प्रोजेक्टाइल के बारे में और अधिक जानकारी नहीं दी गई। हिजबुल्लाह से संबद्ध अल मायादीन ने भी एक अनाम ईरानी अधिकारी के हवाले से कहा कि हमास नेता की हत्या विदेश से दागी गई मिसाइल से की गई। रिपोर्ट में कहा गया कि अधिकारी ने इसे ईरान के विरुद्ध आक्रामकता का कृत्य बताया, जिसके लिए निर्णायक प्रतिक्रिया की जाएगी। ismailhaniyeh ज्यादातर वक्त कतर में गुजारा करता था। कतर की राजधानी दोहा में हमास का राजनीतिक कार्यालय भी है, जिसका चीफ हानिया था। इजरायल भूलकर भी कतर में हानिया पर हमले की गुस्ताखी नहीं कर सकता था। इसके कई कारण हैं। पहला कारण यह है कि कतर खाड़ी देशों में अमेरिका का करीबी है। दूसरा, कतर में हमले के लिए इजरायल को ईरान से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती और इसका खामियाजा भी ज़्यादा भुगतना पड़ता। कतर पर हमले की सूरत में अमेरिका भी इजरायल का साथ नहीं देता। हानिया तुर्की भी जाता रहता था, लेकिन तुर्की नाटो सदस्य देश है। ऐसे में इजरायल कभी भी तुर्की में भी उसे निशाना नहीं बना पाता।